Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं एक ऐसा फेस पैक जिसके इस्तेमाल से आप अपने चेहरे की झुर्रियां और झाइयों से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। साथ ही साथ आपका चेहरा इतना ज्यादा साफ हो जाएगा कि आपके चेहरे पर एक भी दाग धब्बा नहीं नजर आएगा, यानी कि आपकी स्किन बहुत ज्यादा यंग और सुपर क्लीन हो जाएगी। तो दोस्तों, इस वीडियो के फायदे पाने के लिए आपको ये वीडियो पूरा देखना होगा और साथ ही साथ मेरी एक आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा। तो शुरू करते हैं इस बेहतरीन नुस्खे को जो आपके चेहरे की झुर्रियां और झाइयां और काले दाग धब्बे खत्म कर देगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले इस नुस्खे में सबसे पहले जो हम इस्तेमाल करेंगे वो है दोस्तों बेसन। और बेसन हर घर हर रसोई में 24 घंटे अवेलेबल रहता है। दोस्तों, बेसन स्किन ब्राइटनिंग का काम करता है, साथ ही साथ ये आपके स्किन पर जो झुर्रियां हैं उन्हें खत्म करने में हेल्प करेगा और जो आपके स्किन के अंदर पोर्स के अंदर जो मैल और डर्ट जमी हुई है उसको निकालने में भी हेल्प करेगा, जिससे कि आपकी झाइयां और झुर्रियां चली जाएंगी। तो इसमें हम लेंगे एक चम्मच बेसन का। उसके बाद दोस्तों जो सेकंड चीज इस रेमेडी के अंदर हम ऐड करेंगे दोस्तों वो है दोस्तों मिल्क। मिल्क के अंदर दोस्तों स्किन मॉइस्चराइजर प्रॉपर्टीज होती हैं, साथ ही साथ इसके अंदर ऐसे ऐसे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं और प्रोटीन होता है जो हमारी स्किन के लिए बहुत बहुत फायदेमंद होता है। दोस्तों ये आपके स्किन को मॉइस्चराइज करती है, आपकी जो बेजान स्किन होती है उसमें जान ला देती है, आपकी स्किन को जवान बनाए रखने में हेल्प करती है और चेहरे पर जो दाग धब्बे और झुर्रियां हो जाती हैं उनको खत्म करने में हेल्प करती है। तो इसके अंदर हम लेंगे दोस्तों एक चम्मच मिल्क, जैसा कि हमने ले लिया है। उसके बाद जो थर्ड चीज इस रेमेडी में हम ऐड करेंगे दोस्तों वो बहुत फायदेमंद है हमारी स्किन के लिए, वो है दोस्तों विटामिन ई का कैप्सूल। दोस्तों विटामिन ई का कैप्सूल जो होता है हमारे स्किन में जो कमियां हो जाती हैं उसको पूरा करने में हेल्प करता है, जिसकी वजह से चेहरे पर झुर्रियां आ जाती हैं, झाइयां आ जाती हैं और चेहरे पर जो दाग धब्बे आ जाते हैं उन सबको यह हटा देता है और हमारी स्किन को जवान बनाए रखने में बहुत बहुत हेल्प करता है। तो इसमें हम लेंगे एक कैप्सूल विटामिन ई का, इस प्रकार से आपको ले लेना है दोस्तों। अब हमें इस कैप्सूल को पंचर करके इसका सारा ऑयल और जो जेल है उसको निकाल लेना है। ये देखिए दोस्तों, नेल्स की हेल्प से इस तरीके से आपको पंचर करना है और जो भी इसके अंदर जेल है वो निकाल लेना है। ये देखिए हमने निकाल लिया है पूरा का पूरा। अब जो दोस्तों सबसे लास्ट चीज इस रेमेडी के अंदर हम ऐड करेंगे दोस्तों वो है दोस्तों गुलाब जल। और दोस्तों गुलाब जल कितना फायदेमंद होता है मैं आपको बता देता हूं। दोस्तों गुलाब जल स्किन क्लींजिंग का काम करता है। दोस्तों आपने देखा होगा बड़े से बड़े ब्यूटी पार्लर में और ब्यूटी प्रोडक्ट्स में गुलाब जल का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों गुलाब जल हमारी स्किन के लिए बहुत फायदेमंद होता है। ये स्किन को रिपेयर करने का लगभग एक काम करता है, क्योंकि दोस्तों ये आपके स्किन के पोर्स के अंदर जो रोम छिद्र होते हैं उसके अंदर जाता है, जो मरी हुई डेड स्किन होती है उसको ये निकाल देता है, जमा हुआ तेल होता है उसको ये निकाल देता है, जमी हुई मिट्टी, मैल और पोल्यूशन जो आपके स्किन के अंदर घुस जाता है उसको ये निकाल देता है। दोस्तों ये पिंपल्स को आने से रोकता है, चेहरे पर जो दाग धब्बे और निशान होते हैं उनको हटा देता है, झुर्रियां खत्म करता है और स्किन को जवान बनाए रखने में हेल्प करता है। तो ऑल ओवर गुलाब जल बहुत बहुत फायदेमंद होता है हमारी स्किन के लिए। तो इसमें हम लेंगे दोस्तों सेम एक चम्मच गुलाब जल का। ये देखिए हमने ले लिया है। अब ये हमारी रेमेडी बनकर रेडी हो चुकी है। हम इसे मिला लेते हैं और मिलाने के बाद मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आपको ये अपने चेहरे पर जो है अप्लाई करनी है। ये देखिए, ये मिक्स होकर फेस के लिए एक पैक तैयार हो चुका है। एक ये फेस पैक बनकर रेडी हो चुका है। इसके अंदर से गुलाब जल की बहुत अच्छी महक आ रही है। ये देखिए, ये बनकर रेडी हो चुका है आपके फेस पर लगने के लिए। अब आपको इसको लगाना कैसे है मैं आपको बता देता हूं। आपको दोस्तों इसको अपने पूरे फेस पर एक फेस पैक की तरह अप्लाई कर लेना है, लेकिन अप्लाई करने से पहले गुनगुने पानी से अपना चेहरा धो लें और तौलिया से साफ कर लें, ताकि जो पहले से जमी हुई मैल और तेल है आपके चेहरे पर वो हट जाए। फिर उसके बाद इसे अपने चेहरे पर अप्लाई करें, पूरे एक फेस पैक की तरह इसे लगा लें और लगा लेने के बाद में पांच से सात मिनट इसे अपने चेहरे पर लगा रहने दे। पांच से सात मिनट आपको बोलना नहीं है, अपना चेहरा चलाना नहीं है, ना धूप में बैठना है, ना ही पंखे की हवा में बैठना है, नॉर्मल टेम्परेचर पर बैठ जाना है। दोस्तों जब ये सूख जाए पांच से सात मिनट बाद आपको अपने चेहरे को नॉर्मल पानी से धो लेना है। और दोस्तों धोने के बाद पहली ही बार में आपको काफी अच्छा अपना चेहरा नजर आने लगेगा, काफी ब्राइट नजर आने लगेगा। और दोस्तों इसका इस्तेमाल आपको लगातार 15 डेज करना है और 15 डेज यूज करने के बाद में आपके चेहरे पर जो दाग हैं, जो झाइयां हैं, उनके निशान बिल्कुल खत्म हो जाएंगे और साथ ही साथ आपकी झुर्रियां 50 से 80% बिल्कुल खत्म हो जाएंगी। और दोस्तों कभी भी वापस लौट कर नहीं आएंगी। आपका चेहरा बहुत ज्यादा जवान नजर आने लगेगा, बहुत ज्यादा खिला हुआ नजर आने लगेगा। दोस्तों जो इतने महंगे महंगे प्रोडक्ट्स वो नहीं कर पाते आपके चेहरे पर, वो ये जो नुस्खा है कर देगा, यानी कि आपकी झुर्रियां भी बहुत बहुत चली जाएंगी और दोस्तों आपका चेहरा बहुत ज्यादा जवान और यंग नजर आने लगेगा। तो इस तरीके से रेमेडी काम करेगी। अगर आपको पसंद आई है तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी जरूर प्रेस कर लीजिएगा। Thank you दोस्तों।